तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं चेप्टर नमबर नाइन और चेप्टर के नाम है किपिंग हेल्दी स्वस्थ रखना एक स्वस्थ शरीर अच्छा महसूस करने और अच्छी तरह से रहने में हमारी मदद करता है In order to be healthy, स्वस्थ रहने के करम में, we must take care of our body हम लोगों को अपने सरीर की अवसी देखवाद करनी चाहिए Good health helps us to stay active and strong अच्छा स्वास्थ, सक्रिय रहने और मजबूत रहने में हमारी मदद करता है It keeps us fit, यह हमें तंदुरुस्त रखता है We should keep ourselves clean, हमें स्वाइं को साफ रखना चाहिए Exercise daily, रोज कसरत करनी चाहिए Have good food habits खाने की अच्छी आदतें होनी चाहिए Sleep well, अच्छी तरह से सोना चाहिए और अब next है, keeping clean Our body needs care, हमारे सरीर को देखवाल की जोरत होती है Personal cleanness keeps us healthy ब्यक्तिकत सफाई हमें स्वाष्त रखती है So let's learn more about health and cleanness इसलिए हम लोग साफ सफाई के बारे में और जानेंगे या जाने Here are some ways to keep clean, you should यहां कुछ तरीके दिये गए है To keep clean, साफ रखने के लिए कुछ तरीके दिये गए है You should, जो तुमें करना चाहिए है Wash your hands after using the toilet Toilet use करने के बाद After using the toilet Toilet use करने के बाद अपने हाथों को धोए और जैसा कि पिक्चर में भी देख पार है हम लोग Avoid washing hands हाथ धोता हुआ एक लड़का Brush your teeth everyday In the morning and at night Everyday मतब रोज सुभा में और रात में अपने दादों को brush करें और जैसा कि पिक्चर में दिखाएगा आप बवाए brushing Brush करता हुआ एक लड़का और उसके बाद आता है यहां पर Take a bath everyday हर दिन असनान करें Use a clean towel to dry yourself सुखाने के लिए एक साफ तॉलिय का इस्तमाल करें Wear clean cloths after a bath असनान के बाद साफ कपरे पहने Keep your eyes, ears and nose clean अपने आँख, कान और नाख को साफ रखें Always wash your eyes with clean water हमेशा अपने आँखों को साफ पानी से wash करें यानि धोएं Use handkerchief to wipe your face अपना चेहरा पोचने के लिए Wipe means पोचने पोचने के लिए रुमाल का इस्तमाल करें जैसा कि पिक्चर में भी हम लोग देख पा रहे हैं एक लड़के को A boy using handkerchief to blow his nose अपने नाख पोचने के लिए इस्तमाल करें पतलब रुमाल यूज करता हुआ एक लड़का Now keep your hair clean अपने बालों को साफ रखें Come then Come then properly उन्हें उची तरीके से कंगी करें और पिक्चर में दिया गया यहाँ पर A girl coming her hair अपने बालों को कंगी करती भी लड़की Keep your nails short and clean अपने नाखुन को छोटा और साफ रखें Now अप पिक्चर में दिया गया An adult cutting the nails of a kid एक adult याने एक वैस्क बच्चे के नाखुन को करती भी Now keeping fit तंदुरुस्ती रखना या तंदुरुस्त रखना तो पहला इसमें आता है कैसे तो पहला इसमें है rest Rest is very important for our body Rest यानि विश्राम या आराम हमारे सरीर के लिए बहुत ही महत्वर्ण है It is essential for proper functioning of our mind and other body parts या हमारे mind or un-body parts यानि मस्तिक्स और अन्य शरीर के अंग का उचित तरीके से काम करने के लिए आवस्यक होता है Essential means आवस्यक और जैसा कि पिक्चर में देख रहे हैं एक लड़की क्या कर रही है तो वो योगा कर रही है इससे क्या होता है हमारा सरीर relax होता है हमारे सरीर को आराम मिलता है और अब exercise means बयायाम यानि कसरत exercise makes our body healthy and fit exercise makes our body healthy and fit बयायाम हमारे सरीर को स्वस्थ और तंदृस्थ बनाता है it helps our body parts to move easily यह हमारे सरीर के अंगों को असानी से हिनले में मदद करता है योगा, skipping, running and jogging are some ways to keep us fit and healthy योगा, skipping यानि रसी कुद running, दोड़ना and jogging और कुदना या उच्छलना ये fit और स्वस्थ रखने के कुछ तरीके हैं walking is also a good exercise तहलना भी एक अच्छा बयायाम है एक अच्छा exercise है We should go for a morning walk daily हम लोगों को रोज, daily मतलब रोज morning walk पर जाना चाहिए Playing outdoor games also make us healthy and strong Playing outdoor games बाहर के खेल, खेलने से हमारा सरीर स्वस्थ और मजबुत बनता है एक बार फिर से हम लोग बात करते हैं Playing outdoor games also make us healthy and strong यानि बाहर के खेल खेलना हमें सस्थ और मजबुत बनता है ना इत्वेल अच्छी तरह से खाना Taking the right food at the right time is also very necessary for a good overall health Taking the right food यानि सही भोजन लेना at the right time सही समय पर सही भोजन करना या लेना is also very necessary for a good overall health एक अच्छे स्वास्त के लिए बहुत ही अनिवार है तो सही समय पर सही भोजन लेना एक अच्छे स्वास्त के लिए बहुत ही अनिवार है आवर फूड मस्ट इंक्लूड वराइटियो फूड्स हमारे भोजन में अवस्ट मिंस अवस्ट इंक्लूड वराइटियो फूड्स हमारे भोजन में अवस्ट ही कई किसम के या अनेक किसम के भोजन सामिल होनी चाहिए आवर डाइट मस्ट इंक्लूड फ्रेश विजिटेवल्स फूड्स सेरियल्स पल्स एंड मिल्क इन अवर डेली मिल्च हमारे डाइट में अवस्ट ही ताजी सबजियां फल अनाज दाल और दूद रोज के वोजन में सामिल होनी चाहिए और अब उसके बाद आता है स्लीप स्लीप इस नेचरल पाट और पाट अबरीबड़ी स्लाइफ सोना हर किसी के जीवन का एक प्रेक्रितिक हिस्सा है स्लीप लाइक डाएट and एक्सेर्साईस इस इंपोर्टन फोर आवर मैंड और बाडिज पॉँन प्रपरलि डाएट और एक्सेर्साईस के तरह स्लीप अपने मैंड और बाडिज को उचीत तरीके से काम करने के लिए इंपोर्टन है मतलब महत्पड़ है We must sleep for 8 hours in a day हम लोगो अवसी रोज 8 घंटे सोना चाहिए We should never cover our face while sleeping हम लोगो कभी भी Never means कभी नहीं क्या मतलब लगा तो हम लोगो कभी नहीं सोते समय अपने चेहरे को कभी नहीं ढगना चाहिए We should never cover our face while sleeping सोते समय हम लोगो को अपना चेहरा कभी भी नहीं ढगना चाहिए We should go to sleep early and wake up early हम लोगो को सबेरे सोना और सबेरे जगना चाहिए अब जिसा की पिक्चर में हम लोगो देख पा रहे हैं और अब है गुड है यानी अच्छी आदते हैं अच्छी आदते हैं विकास करना अनीवार यह आवस्यक हैं अब वो कौन कोंसी अच्छी आते हैं तो do not bite your nails अपने नाखुनों को ना काटें दांस से काटें तो अपने नाखुनों को दांस से ना काटें नेबर स्पीट अन्दप लोर और रोड पर्स पर या सडक पर कभी भी ना थुकें जैसा कि और सभी लोग थुकते हैं तो हमें वै कहां जहां तहां भी हम लोग जो थूखते हैं ये ठीक नहीं है तो क्या करना चाहिए हम लोग को तो हर जिगा नहीं थूखना चाहिए थ्रो वेस्ट इंडस्ट बिंस कूडे दान में कूड़ा फेकना चाहिए डूनोट डॉर्टी यूर्स रांडिंग्स अपने परवेस को गंदा ना करें कवर यूर्ट वाइल स्नेजिंग्स, कौफिंग्स और यानिग्स चीकते समय और यानिग्स या जमाई लेते समय अपने मुह को ढकें Next चेप्टर है Housing and Clothing We need a house to live in हम सबों को रहने के लिए एक घर की जरुत होती है A house protect us from heat, cold, rain and storms एक घर हमें गर्मी, ठंडी, वर्षा और तूफान से बचाता है और जिसा की पिक्चर में देख पा रहे हैं किस तरह का दिन है तो hot day, यानि गर्मी का दिन, cold day, ठंडी का दिन फिर उसके बाद है stormy day, आंधी या दुफान के दिन, rainy day यानि वर्षा के दिन जानवरों और चोरों से भी सुरक्चित रखता है, कौन तो house Now, rooms in our house, there are many rooms in a house, घर में अनेक कमरे होते हैं, Each room has its own use, हर कमरे का अपना उपयोग होता है, we cook food in the kitchen, हम लोग बोजन कीचन में पकाते हैं, we rest and sleep in the bedroom, हम लोग बेडरूम में आराम करते हैं और सोते हैं, और जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं, यह क्या है तो kitchen, यह bedroom, bathroom, dining room, study room, और फिर आगे बढ़ते हम लोग, we take a bath in the bathroom, हम लोग bathroom में असनान करते हैं, we use dining room for taking milk, खाना खाने के लिए, भुजन करने के लिए, हम लोग dining room का इस्तमाल करते हैं, we study in the study room, हम लोग study room में study करते हैं, मदब पढ़ाई करते हैं, we also, sorry, we all live in our houses with our family, हम सभी अपने परिवार के साथ अपने घरों में रहते हैं, we should keep our house neat and tidy, हमें अपने घर को साफ सुथ्रा रखना चाहिए, there should be proper light and ventilation in the house, घर में उचित रोशनी और रोशन दान होनी चाहिए, उसके बाद है our cloths, यानि हमारे वस्त्र, हमारे कपड़े, we wear cloths to cover our body, हम लोग अपने शरीर को ढखने के लिए कपड़े पहनते हैं, वस्त्र पहनते हैं, they protect us from heat, cold and rain, वे हमें गर्मी, ठंडी और वर्षा से बचाती है, सुरक्छा करती है, clean cloths make us look smart, साफ कपड़े, हमें सुन्दर बनाते हैं, we wear different kinds of cloths, according to seasons and occasions, हम लोग, season और occasions के अनुसार, यानि की, मौसम, यान ठंडी गर्मी वर्षा, और occasions, और अवसर के अनुसार, जैसे की कोई फेस्टिबल के अनुसार, अलग-अलग परकार के कपड़े पहनते हैं, now cloths according to seasons, यानि मौसम के अनुसार, यानि रितुओं के अनुसार, कपड़े, in summer season, गर्षम रितु में, we wear cotton cloths, हम लोग, सूती कपड़े पहनते हैं, they keep us cool and absorb the sweat, वे, हमें ठंडा रखते हैं, and absorb the sweat, और पसीने को शोकते हैं, now, in rainy season, we wear a raincoat when it rains, वर्षा रितु में, हम लोग, रेंड़ को पहनते हैं, वर्षा होती हैं, हम लोग, रेंड़ को पहनते हैं, it prevents, it prevents us from getting wet, या हमें भींगने से बचाती है, we also wet gumboots, and use umbrellas, हम लोग, gumboots भी पहनते हैं, और चाते का भी इस्तमाल करते हैं, in winter season, यह ठंडे रितु में, we wear woolen cloths like sweets, sorry, like sweaters, gloves, coats, it is easy, in winter season, we wear woolen cloths like sweaters, gloves, coats, it is easy, ठंड के मोसम में, हम लोग, उनी कपड़े, जैसे sweater, gloves, यानि दस्ताने, coat, इत्यादी पहनते हैं, देखकी पस warm, वे हमें गर्म रखते हैं, और यह picture में लिखाया गया है, जो हम लोग, ठंड के मोसम में पहनते हैं, we also wear our cloths according to the occasions, we also wear our cloths according to the occasions, हम लोग, occasions के अनुसार, यानि अवसर के अनुसार, भी, अपने कपड़े पहनते हैं, अब हम बात करते हैं, यूनिफॉर्म की, यानि ड्रेस, चिल्डरन, wear school uniform, when they go to school, जब बच्चे इस्कूल जाते हैं, तो वे school uniform पहनते हैं, we should always make sure that, our cloths are clean and tidy, हमें हमेशा यह सुनस्चित करना चाहिए, कि हमारे कपड़े, clean और tidy हैं, साफ सुथ रहा हैं, we should take good care of our cloths, हम लोगों को, अपने कपड़े की, अच्छी देखवाल करनी चाहिए, और अब नेक्स्ट चेप्टर, एर अराउंड अस, चेप्टर नमबर है, अलेबान, क्या मतलो है चेप्टर का, नाम का मतलब, एर अराउंड अस, मिन्स हमारे आसपास के, वायू, तो क्या है एर, तो बात करते हैं हम लोग आगे, एर अराउंड अस, एर हमारे हर तरफ है, हमारे चारों तरफ है, बट वी कान नोट सी और टच इट, लेकिन हम लोग इसे, देख या छूने सकते हैं, वेन इट मुप्स, जब ये चलती है, तो हम लोग इसे महसूस कर सकते हैं, चलती वायू को हवा कहा जाता है, वी कैन फिल इट, वेन वी स्टैन इन फ्रेंट ऑफ वर्किंग फैन, हम लोग इसे, तब महसूस करते हैं, जब हम, चलते हुए पंखे के सामने, खड़े होते हैं, और जिसाए के पिक्चर में भी हम लोग देख पा रहे हैं, वी कैन फिल इट, वेन वी फैन, आवरसल्स विद अ हैंड फैन, हम लोग इसे, तम हसूस करते हैं, जब हम लोग, एक हाथ के पंखे से, अपने आपको, पंखा करते हैं, मतलब, पंखा होकते हैं, वी कैन फिल इट, इंसाइड आवर माउथ, वेन वी बलो आवर चिक्स, हम लोग, इसे महसूस कर सकते हैं, इंसाइड और माउथ, अपने माउथ के अंदर, अपने मुह के अंदर, इसे महसूस करते हैं, वेन वी बलो आवर चिक्स जा हम लोग क्या करते हैं बलो आवर चिक्स गाल फुलाते हैं वी कान फिल इट वेन वी बलो इट इन्टु अ बैलून हम लोग इसे महसूस कर सकते हैं वेन वी बलो इट इन्टु अ बैलून यानि जब हम लोग इसे बैलून में बढ़ते हैं तो हम लोग इसे महसूस कर सकते हैं और अब विंड वेन एर मुप्स वेरी फास्ट जब वायू बहुत तेज चलती है इट इस कॉल्ड विंड इसे हवा का जाता है wind can move things along with it हवा अपने साथ चीजों को बहा ले जा सकती है वेन एर मुप्स वेरी जेंटली जब वायू बहुत धीमी चलती है इट इस कॉल्ड ब्रीज इसे मंध हवा का जाता है ब्रीज मतला मंध हवा और अब आगे है air has weight वायू में भाहर होती है अब वो कैसे तो activity one हम लोग देखते हैं क्रिया क्लाप एक कौन से क्रिया क्लाप तो तो सो air has weight वायू में भाहर होती है या सो करने के लिए पर्दसित करने के लिए तो क्या करते हैं उसके लिए टेक टू बैलोंस दो बैलून लो फिल दा एयर इन वन बैलून अनली केवल एक बैलून में हवा भरो वायू बहो पुट बहुत दिख बैलूनस इन दोनों बैलू in it has more weight तुम पाओगे कि वायू से भरा हुआ बैलून यानि वायू वाला बैलून में ज्यादा भाहर होती है hence air has weight इसलिए वायू में भाहर होती है now air occupies space वायू जगह चेकती है air occupies space क्या मतलब वायू जगह चेकती है वह कैसे तो activity two यानि क्रिया क्लाब दो में हम लों देखते हैं वह कैसे संबब है तुसो air occupies space टेक फुटबॉल एक फुटबॉल लो बलो air into it इसमें हवा भरो वायू भरो and see what happens और देखो क्या होता है the football becomes bigger football जादा बढ़ा हो जाता है why क्यों this is because air has occupied the space inside the football ऐसा इसलिए क्योंकि वायू ने football के अंदर जगह चेक लिया है और अब है उसके बाद importance of air वायू का महत्व we cannot live without air हम लोग वायू के बिना जिवित नहीं रह सकते हैं animals and plants do cannot live without air जानवर और पाओधे भी बिना वायू के जिवित नहीं रह सकते हैं all living beings need air to breathe and stay alive सभी सजी प्राणियों को सांस लेने और जिवित रहने के लिए वायू की जवरत होती है now uses of air यानि वायू का उप्योग air is very useful to us वायू हम सबों के लिए या हमारे लिए बहुत उप्योगी है very useful मतलब बहुत उप्योगी air in the tubes inside the tires makes bicycle move tire के अंदर tubes में भरे हुए वायू bicycle को move कराती है the cycle को गती कराती है air makes fires burn वायू आग को जलाती है air helps to dry cloths वायू कपड़े को सुखाने में मदद करती है air moves sailboats, gliders and the big blades of a windmill वायू sailboat, glider और पबंद चक्की के बड़े blade को चलाती है इसी के साथ ये जेप्टर स्वाफ होता है करता है झाल